Hello everyone, welcome to our channel Kids Flix. Today we'll learn the chapter 9 of Communicate in English for class 1. The chapter's name is Dear Animal Day. आज हम कम्युनिकेट इंग्लिश का चैप्टर 9 सीखेंगे और चैप्टर का नाम है dear animal day. Let's start. Which of these do you do in school? Put a tick or a cross in each box. अब यहाँ पर आपको बहुत सारी पिक्चर्स दिखाई दे रहे हैं और इन पिक्चर्स में बहुत सारी एक्टिविटीज़ हो रही हैं। अब जो एक्टिविटी आप अपने स्कूल में करते हो उसके आगे हम टिक लगाएंगे और जो एक्टिविटी हम अपने स्कूल में नहीं करते हैं उसके आगे हम एक क्रॉस का मार्क बनाएंगे। तो सबसे पहली एक्टिविटी जो इस पिक्चर में दिखाई दे रही है वो है कि कुछ बच्चे एक साथ बैठकर लंच ले रहे हैं और हम भी अपने स्कूलों में और आप भी अपने स्कूलों में जो है वो एक साथ बैठकर लंच लेते हैं, तो इसलिए इसमें ऑलरेडी एक टिक लगा हुआ है। नेक्स्ट एक्टिविटी जो है उसमें एक बच्चा अपने दादी माँ और दादाजी के साथ दिखाई दे रहा है। तो आप अपने स्कूल में दादी माँ और दादाजी को लेकर थोड़ी जाते हो, इसलिए इसके आगे हम क्या करेंगे, एक क्रॉस का मार्क लगाएंगे। नेक्स्ट एक्टिविटी जो है वो है स्कूल फैंसी ड्रेस डे। हमारे स्कूलों में स्कूल फैंसी ड्रेस डे होता है, इसलिए हम इस एक्टिविटी के आगे टिक का निशान लगाएंगे। नेक्स्ट एक्टिविटी जो है वो है कपड़े सुखाने की। तो क्या आप अपने स्कूल में कपड़े सुखाते हो? नहीं। ओ इसके आगे हम रॉन्ग यानी कि क्रॉस का निशान लगाएंगे। नेक्स्ट एक्टिविटी जो है उसमें एक साथ बच्चे खेल रहे हैं, तो हम भी अपने स्कूल में जब लंच टाइम होता है तो खेलते हैं प्लेग्राउंड में, इसलिए इस एक्टिविटी के आगे भी हम एक टिक का मार्क लगाएंगे। नेक्स्ट एक्टिविटी जो है वो है ड्राइंग करने की, और हम अपने स्कूल में ऐसा करते हैं, इसलिए हम इस एक्टिविटी के आगे भी एक टिक का निशान लगाएंगे। Today mummy did not have to wake up Ben. आज मम्मी बेन को नहीं उठाती है। He got up on his own. He got up early too. और वह अपने आप उठ जाता है और वो भी बहुत जल्दी उठ जाता है। He woke up his parents. और जल्दी उठने के बाद वो क्या करता है, वो अपने पेरेंट्स को उठाता है, अपने मम्मी डैडी को उठाता है। Ben was very happy. Ben बहुत खुश था। It was fancy dress day in school, क्योंकि यह उसके स्कूल में फैंसी ड्रेस डे था। Miss Iyer was Ben teacher. Miss Iyer Ben की टीचर थी। She had asked the children to dress up as animals. उन्होंने बच्चों से क्या कहा था कि आज फैंसी ड्रेस डे है, इसलिए आप एनिमल्स की तरह ड्रेस पहनकर स्कूल में आओगे। The show was named dear animal day. और इस शो का क्या नाम था? Dear animal day.
Ben brushed his teeth. जब बेन सुबह जल्दी जल्दी उठ जाता है तो सबसे पहले वो क्या करता है, अपने मम्मी पापा को उठाता है और उसके बाद वो अपने दांतों को साफ करता है। He had a bath, और वह एक बाथ भी लेता है, यानी वो नहाता भी है। Papa took out Ben's brown pajama and jacket. पापा क्या लेकर आते हैं? बेन का ब्राउन पजामा और jacket. Ben wanted to dress up as a lion. Ben किसकी तरह तैयार होना चाहता था? बेन एक लॉयन की तरह तैयार होना चाहता था। He loved lions, क्योंकि वह लॉयन से बहुत प्यार करता था। Mummy cut chart paper into a round shape. Mummy क्या करती है, एक चार्ट पेपर लेती है और फिर उसको एक राउंड शेप देती है। She cut out a circle in the middle, और वो क्या करती है, सबसे पहले उस चार्ट पेपर में एक राउंड शेप बनाती है और फिर उसे उसी सर्कल शेप में बीच में से काट देती है। She pasted brown wool over it, और उसके बाद वह उसके ऊपर ब्राउन कलर की वूल लगाती है, यानी कि ऊन पेस्ट कर देती है। The lion had a thick mane now, क्योंकि लॉयन के जो होते हैं वो बहुत घने बाल होते हैं, इसलिए वो ऐसा करती हैं। Then she painted whiskers on Ben's face. तब वो उसके बाद वो क्या करती हैं, बेन के फेस पर विस्कर्स बनाती हैं। Ben was a lion roar, और बेन अब एक लॉयन की तरह तैयार हो जाता है और वो क्या करता है, लॉयन की साउंड करता है, रॉर यानी गुर्राता है। Ben took out his books from his school bag. Ben क्या करता है, अपने स्कूल बैग में से अपनी किताबें बाहर निकाल देता है। It was a no books day today, क्योंकि आज का दिन फैंसी ड्रेस का था, इसलिए स्कूल में बुक्स अलाउड नहीं थी, बुक्स नहीं लेकर जानी थी। Papa packed Ben's lunch box. पापा क्या करते हैं, बेन का लंच बॉक्स पैक करते हैं। Mummy filled up his water bottle, और मम्मी क्या करती है, मम्मी उसकी वाटर बोतल में पानी फिल करती है। बेन रैन आउट हैप्पीली, और उसके बाद बेन क्या करता है, दौड़ लगाता है बहुत खुशी खुशी से। Honk honk, there was Ben's bus. तब बस की आवाज़ आती है और ये किसकी बस थी, बेन के स्कूल की बस थी। Kirti, Kirti wanted to dress up as a rabbit. जैसे बेन स्कूल जाने के लिए तैयार हो रहा था, वैसे ही कीर्ति भी स्कूल जाने के लिए तैयार हो रही थी और वो किसकी तरह तैयार होना चाहती थी, एक रैबिट की तरह तैयार होना चाहती थी। She loved rabbits, क्योंकि वह बहुत ज़्यादा रैबिट से प्यार करती थी। They are soft and cute, she told her friends, क्योंकि वो बहुत सॉफ्ट होते हैं और बहुत क्यूट होते हैं, ये ऐसा उसने अपने दोस्तों को बताया था।
Papa got a white T shirt and white leggings for her. पापा क्या लेकर आते हैं? उसके लिए वाइट कलर की टी शर्ट और white legging. He cut out two long ears from chart paper. जैसे रैबिट के लंबे लंबे कान होते हैं, वैसे ही वो एक चार्ट पेपर से दो लंबे लंबे कान काटते हैं। कौन काटता है ऐसा? उसके पापा। Granny painted pink marks on them. तब उसकी दादी माँ जो है उसके ऊपर पिंक कलर के, उसके कानों के ऊपर पिंक कलर के मार्क्स बना देती हैं। Kirti was a little bunny, hop hop hopty hop. She hopped all around the house. अब कीर्ति क्या है? एक बनी की तरह लगती है, यानी कि एक लिटिल रैबिट की तरह लगती है और पूरे घर में कूदती फिरती है। What a lovely rabbit she was. और कितनी सुंदर लगती है वो ऐसा तैयार होने के बाद। Fatima wanted to dress up as a zebra. अब फातिमा तैयार हो रही है और फातिमा किसकी तरह तैयार होना चाहती है? एक जेब्रा की तरह। She helped Amma paint black zebra strips on old newspaper. उसकी मदद कौन कर रहा है? उसकी जो हेल्प है वो उसकी अम्मा कर रही है। और वो क्या कर रही है, कैसे कर रही है? वो सबसे पहले ओल्ड न्यूज़पेपर लेती है और उसके ऊपर ब्लैक कलर की स्ट्रिप्स बनाती है जैसे जेब्रा के ऊपर होती हैं। Amma made a long dress from it. अम्मा उस ओल्ड न्यूज़पेपर से एक बहुत बड़ी ड्रेस बनाती है, एक लॉन्ग ड्रेस बनाती है। Fatima painted a white paper bag for the face. अब फातिमा क्या करती है? फातिमा एक वाइट कलर का बैग, बैग को अपने फेस के लिए तैयार करती है, उसको पेंट कर देती है। Abba made holes for her eyes, nose and mouth. और उसके फेस पर अगर हम होल नहीं बनाएंगे तो हम सांस कैसे लेंगे, और मुंह के लिए भी बनाना पड़ता है उसको होल्स, इसीलिए उनके अब्बा क्या करते हैं, आईज, नोज एंड माउथ के लिए उसके ऊपर होल्स बना देते हैं। Amma helped Fatima dress up. अम्मा जो है फातिमा को ड्रेसअप होने में मदद करती है। Fatima, Ben and Kirti reached school. तब फातिमा, बेन और कीर्ति मिलकर कहाँ पहुंच जाते हैं? स्कूल पहुंच जाते हैं। They held hands and ran to their to their classroom. वे सब एक दूसरे के हाथ पकड़ते हैं और भागकर अपने क्लासरूम में पहुंच जाते हैं। Their friends had dress up as peacocks, elephants and cows. जहां उनके दोस्त और भी अच्छे अच्छे कपड़े पहनकर आए थे और अलग-अलग तरह के एनिमल्स बनकर आए थे, जिनमें कुछ पिकॉक्स, एलिफेंट्स और कुछ गाय बनकर आए थे।
Some had dress up as tigers, giraffes, horse, monkeys and parakeets. और कुछ और कुछ कैसे ड्रेसअप होकर आए थे? टाइगर की तरह, जिराफ की तरह, हॉर्स की तरह, मंकी की तरह और पैराकीट यानी पैरेट की तरह। They were happy to see each other और वे सब एक दूसरे को देखकर बहुत ही खुश हो जाते हैं। You could hear roars, moos and neighs. They danced, hopped, jumped and ran around. जब एक साथ मिलकर सब एक जगह एक क्लास में इकट्ठे हो जाते हैं तो सब अलग अलग तरह की आवाज़ें निकालने लगते हैं। कोई गुर्राने लगता है, कोई मूज यानी कि काऊ की तरह आवाज़ें निकालने लगता है, कोई डांस करने लगता है, कोई कूदने लगता है, कोई जंप करने लगता है और कोई इधर उधर भागना शुरू कर देता है। Miss Iyer said, I am so proud of my class. अब मिस अय्यर क्लास में आती है और अपने बच्चों को देखकर इस तरह से एनिमल की तरह ड्रेसअप हुए देखकर वो बहुत खुश हो जाती हैं और तब वो क्या कहती हैं, I am so proud of my class, मैं आप पर बहुत गर्व करती हूँ। She gave story books to who took part. वे इसके लिए सबको एक स्टोरी बुक देती है जिसने भी इस फैंसी ड्रेस में पार्ट लिया होता है। Everyone was happy, सब बहुत खुश हो जाते हैं। Thank you for watching the video. Don't forget to like, share, subscribe our channel.